नमस्कार दोस्तों मैं आज बना रही हूं रेड विल्वेट केक इसके लिए मैंने 90 ग्रांग प्रीमिक्स लिया है और उसमें 50 ml पानी डाल कर एक अच्छा सा बेटर तयार कर लेंगे और इसमें 3-4 बूल में कलर मिस्ट के अरोमा डाल रही हूं इससे एक अच्छा फ्लेवर आ जाता है लेकिन अच्छा कलर नहीं आता है और प्राइट हमें कलर करने के लिए बेकरी वाले क्या करते हैं हम देखें इसके लिए आप वीडियो को प्लीज लास्ट तक देखिए अब हम इसमें एक टेबल स्पून तेल डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मैंने पह दिमियाज पर इसे हम 30-35 मिनट तक बेक कर लेंगे ये कडाई में मैंने नमक डाल रखा है और एक रिंग रखी है इस पर ये रख देंगे और 30-35 मिनट हम इसे बेक कर लेंगे ये बहुत ही अच्छा तयार होता है बहुत सौफ्ट बनता है और इसे देखिए ये एकदम ब् हम देखते हैं आगे और अब इसे पूरा ठंडा कर लेंगे हम और इसे दो लियर में काट लेंगे ये साइट के जो ब्राउन पार्ट आया है इसे हम हटा लेंगे और ओपर से भी अच्छे से कट कर लेंगे हैं दो लेएर में हम काटेंगे यह बहुत छोटा है यह 200 ग्राम का अड़r है इसे हम अच्य से कुटिंग कर लेंगे यह बहुत साफ्ट होता है साउधानी से कत करें देखिये कितना अच्छा कलर आया है अब हम इसके आइसिंग के तयारी करते हैं इसके लिए मैंने करेंग ग्राम क्रीम चीज है और 60 ग्राम यह वाइट चोकलेट का गनाश लिया है यह मैंने वन बाइवन रेशो से तयार किया है वाइट चोकलेट गनाश इसमें मैं डाल देते हैं और सो ग्राम मैंने विप क्रेम फैट के रखी है और अच्छे से थोड़ी सी हाट फैट के रखी है अब हम इसमें हलके हातों से मिला देंगे बहुत ही हलके हातों से मिलाना है वरना ये थोड़ी पतली हो जाती है ये हम मिला कर इसे अब हम जैसे रेगुलर तयार करते हैं वैसे तयार कर लेंगे केक को कि फिनिश कर लेते हैं यह बहुत ही टेस्टी होती आइसेंग यह क्रम पूटिंग के बाद एक अच्छे से फिनिशिंग दे दिया हमने अब हम इसके साइट से भी अच्छे से क्लीन कर लेते हैं और इसके ऊपर बची हुई केक की जो स्लाइस थी उसको चूरा करके अच्छे स सुखा लिया है और यह डाल देंगे अब हम इसको चलने में डालके दीरे से इसके उपर चान देंगे तो एक बहुत ही अच्छा सुन्दर उपर वेल्वेट का इफेक्ट आ जाएगा और अब हम इसे अच्छे से आसपास से भी क्लेन कर देंगे यह देखिए एक अच्छे सा कवर कर दिया मैंने इसको पूरा भोती इजी है यह और क्लीन करने के बाद हम नोजल में एक इस्टार नोजल में वाइट क्रीम डालकर यह अच्छे सा फ्लावर बनाया और डबल हार्ट बनाया मैंने यह भी रग दिया और एक बड़ा सा पर लगा दिया है अब हम इससे जानते हैं कितना सुंधर की सिट इंक यह कैसे आया इख़िंजिंगे में इसमें हाफ टी स्पोन ड्रेट कॉमेटो कलर डाला है मैं इस वजह से एकदम भलाइट कलर आता है बेकरी इस शिक्रेट है यह जरूर आप ट्राइब किचिये यह बह